हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि सब अच्छे से होंगे। बच्चों, क्लास सेकंड के हम चैप्टर नंबर फर्स्ट पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम क्या है हमारा? टाइप्स ऑफ अ प्लांट। ठीक है बच्चों, पहले वीडियोस में हमने देखा प्लांट जो है बहुत सारे टाइप्स के होते हैं। प्लांट की शेप, साइज़ वगैरह को देख के हमने क्या किया है, प्लांट को जो है अलग अलग ग्रुप में डिवाइड किया है। कुछ को ट्रीज कहते हैं, कुछ को शर्ब, कुछ हर्ब्स, कुछ प्लांट्स को हम क्रीपर्स और कुछ प्लांट्स को क्लिम्बर्स कहते हैं। यहाँ तक हमने क्लियर किया था। ठीक है बच्चों, तो आज आप लोग पेज नंबर फोर पे देखिए वाटर प्लांट्स। कुछ प्लांट्स को हम वाटर प्लांट्स कहते हैं। ठीक, water plants are the plants that grow in water. कौन से प्लांट्स को हम वाटर प्लांट कहते हैं? वो प्लांट जो पानी में ग्रो होते हैं उसे हम वाटर प्लांट्स कहते हैं। ठीक, water lily, lotus, water hyacinth are some example of water plant. ये सारे क्या है, कुछ वाटर प्लांट के एग्जाम्पल्स है जो पानी में ग्रो होते हैं। ठीक, most water plants are herbs, और बहुत सारे वाटर प्लांट जो है वो हर्ब्स होते हैं। ठीक, यानी हर्ब्स कौन से प्लांट्स को कहते हैं वो हमने पहले पढ़ के आया है। ठीक है बच्चों, फिर है plants are important. Can you imagine our world without a plant? क्या हम इमेजिन कर सकते हैं कि हमारे यानी वर्ल्ड जो है, हमारा दुनिया जो है प्लांट के बगैर कैसे दिखेगा? Plants are useful to us in many ways. Plant हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, अलग अलग रास्ते यानी अलग अलग तरीके से प्लांट जो है हमारे लिए फ़ायदेमंद है। ठीक, they give us food, medicine, paper, fibres and many other things. Plant से हमें खाना मिलता है, हमें मेडिसिन दवाइयाँ भी मिलते हैं, पेपर्स मिलते हैं, फाइबर्स जिनके कपड़े बनते हैं और बहुत सारे दूसरे चीज़ें भी हमें प्लांट से मिलते हैं। ठीक, they keep the air fresh and clean. Plant की वजह से हमारा हवा जो है साफ रहते हैं। ठीक, plants with colourful flowers make our surroundings look beautiful. Plants की क्या होता है, उसके अलग अलग फ्लावर्स भी होते हैं। ठीक, कलरफुल फ्लावर्स होते हैं जिसकी वजह से हमारे सराउंडिंग जो है बिल्कुल हमें बहुत ही खूबसूरत हमें यानी एक सराउंडिंग मिलता है। ठीक, हमारे सराउंडिंग को बहुत खूबसूरत बनाता है plants. Trees are homes to many animals, birds and insects. Trees जो है बहुत सारे एनिमल्स के या बर्ड्स के या इंसेक्ट्स के घर होते हैं, यानी उसमें क्या करते हैं, जैसे बर्ड्स जो है उस पे घोंसला, ट्रीज पे जो है घोंसला बना के बैठते हैं। एनिमल्स जो, कुछ एनिमल्स उसी ट्रीज के शेड के नीचे बैठते हैं। ठीक, we can not live in this world without plants. हम इस दुनिया में प्लांट के बगैर नहीं रह सकते। ठीक है बच्चों, फिर नेक्स्ट पेज पे देखिए, वी शुड सेव प्लांट. हमें क्या करना चाहिए, प्लांट को सेव करना चाहिए, बच, बचाना चाहिए। We should look after plant around us by watering them. जो हमारे आसपास जितने भी प्लांट्स हैं उनको पानी दे के दे के हमें उनका क्या करना है, ख्याल रखना है, उसे यानी डाई होने नहीं देना है। We should take care not to over water the flower pot. ज़्यादा पानी भी नहीं देना है प्लांट्स को, as over watering will kill the plant.
जब हम उसे ज़्यादा पानी देंगे तो प्लांट जो है मर जाएँगे। We should grow more trees हमें ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ लगाना चाहिए। We should not cut trees और ट्रीज़ को ज़्यादा कट नहीं करना चाहिए। Lots of trees are cut to make paper बहुत सारे ट्रीज जो है हमारे जो पेपर्स जो है बुक्स के या कॉपीज़ के जितने भी पेपर्स है वो सब बनाने के लिए कट करते हैं। तो हम ट्रीज़ को we can save trees by not wasting paper अगर हम पेपर को वेस्ट नहीं करेंगे तो क्या हुआ? इनडायरेक्टली हमने ट्रीज़ को सेव किया। ठीक है बच्चों? तो यहाँ पे हमारा चैप्टर नंबर फ़र्स्ट जो है कंप्लीट होते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इसके वर्क्स करेंगे। अल्लाह हाफिज़।